कि अज़ाव अलेकुम दोस्तों यह देखो दिल्ली की सबसे मश्वूर जड़ी पूटियों के दुगान दिल्ली के जितने भी कभूदरवाद है दाता सारा समान यहीं से जाता है और यह है देखो शम्शी दवाखाना यह सबसे मश्वूर दुगान है जड़ी पूटियों के शम्शी दवाखाना यह फौन नमबर है बल्ली मारान में यह चादिनी तो चोक से अंदर आएंगे ना आप जहां जूतों की मारगी ने उससे अंदर आ सकते हैं यहां किसे कोई समान ना मिलता हो कोई यहां से ले जाए ना भाई शम्शी दवाखाना सबसे मश्यूर दुगान क्या ना में सर्जी आपका मोमध वैदर तो यह दुगान कब से है यहां पर 1934 से यह दुगान तो यह किस ने शुरू कर दी आपके क्या नाम था आपके दादा का मुहम्मध हफीज तो हिकमत से तालुक है आपका तो वह आपके दादा है हकी मुहम्मध हफीज साब और यह 1934 से दुगान चली आ रही है माशायल्ला तो तक्रीबन सारी जड़ी बूट अच्छा युनानी कंपनी के पेटेंट आइटम यानि के उनकी जो दवाईयां होती है जैसा कि आप यह देख रहे हैं चोकेस के अंदर यह सब आपको मिल जाएंगी और जो रोजड़ी बूटियां होती है इरानी अगर अभी होता है वह कितने किस हिसाब से कितने रुपे तोला है 120 रुपे तोला है है क्या आसपास यहीं दिखा दो यह सबसे ज्यादा परिशान पबली अगर गरें के लिए रहती है तो मैं दिखा दूंग जो है कि यह जी इरानी अगर गरा तो यह 120 रुपे तोला है यह इरान से आता है इसका नाम इरानी अगर गरा क्यों है अच्छा और देशी अगर करा इंडिया का यह होता है वह क्या रुपे तोला है सो रुपे का सो गिराम है और यह जो है 120 रुपे का दस गिराम है तो दोस्तों मैंने यह आपकी लोकेशन बाता है यह बली मारान में इदर से तो चांदी चोक से रास्तर पड़क और इस तरफ से चावडी वजास इदर से आप आ सकते हैं दोस्तों अगर आपको किसी को पाइयों की जरूरी यह के कब उत्रों की दवाई हो आप अकीमी दवाई आयूरवेद या कोई और नुस्का बनाना चाहे उसके लिए भी आप यहां कॉंटेट कर सकते हैं कितने वज़े से कितने वज़े खुलती है सुबा साड़े दस से राज साड़े आड़ बए तक और संदे में एक वज़े खुलती है दिन में उसके बाद बंद हो जाती है ठीक है दोस्तों बहुत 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 शुक्रिया